जय हिंद फ्रेंड्स, मैं शिव आपका स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि RRB NTPC की जो है एग्ज़ाम चल रही है और हम आपको जो है प्रतिदिन जो भी एग्ज़ाम जितने भी शिफ्ट हो रहे हैं उसमें जीके से संबंधित जितने भी क्वेश्चन आ रहे हैं उसको हम प्रोवाइड करा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में फ्रेंड्स 20 जनवरी 2021 को पहली पाली यानी कि फर्स्ट शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सारे क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। और यदि आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और अगर आपकी परीक्षा जो है आप, आप देने जाने वाले हैं तो उससे पहले जो है इन वीडियोस सारे वीडियोज़ को जो है कवर करके जरूर जाएँ ताकि परीक्षा में जो है अधिक से अधिक अंक हासिल किया जा सके। तो फ्रेंड्स चलिए बिना समय के बाद शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन ये पूछा गया कि टकला मकान रेगिस्तान, टकला मकान रेगिस्तान की बात हो रही तो फ्रेंड्स बात करें तो पूरे विश्व में जो है सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन है? सहारा में रेगिस्तान की बात करें तो सहारा मरुस्थल जो है पूरे विश्व में सबसे बड़ा है जो कि अफ्रीका में पड़ता है। उसके बाद बात करें तो भारत के सबसे बड़े मरुस्थल जो कि थार है, जो कि राजस्थान और गुजरात में पड़ता है थार। तो राजस्थान में जो पड़ता है थार मरुस्थल वो भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल है। लेकिन यहाँ बात हो रही है टकला मकान मरुस्थल की। टकला मकान मरुस्थल की बात करें फ्रेंड्स तो ये जो है चाइना में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? चाइना में। और चाइना के राष्ट्रपति फ्रेंड्स शी जिनपिंग है। शी जिनपिंग जो है चाइना के राष्ट्रपति है। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो चाइना जो है पूरे विश्व में जनसंख्या में सबसे आगे है, जबकि क्षेत्रफल में बात करें तो क्षेत्रफल में जो है चाइना तीसरे नंबर पर है चाइना। और उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो चाइना जो है सोना के उत्पादन में आगे है, गेहूं के उत्पादन में भी जो है चाइना आगे है, चाय और चीनी के उत्पादन में भी जो है चाइना आगे है। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो चाइना की जो राजधानी है वो बीजिंग है और यहाँ जो करेंसी चलती है उसे युआन कहते हैं। तो ये जो है चाइना से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य थे। तो चलते हैं फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है ये कि प्लेटनरी प्लेटनरी मोशन का कानून किसने दिया, यानी कि ग्रहों के गतीय नियम, ग्रहों के गतीय नियम इसका कानून जो है फ्रेंड्स जोहान्स केपलर ने दिया था। किसने दिया था? जोहान्स केपलर दिया था। और जोहान्स केपलर जो है फ्रेंड्स ये जर्मनी के एक खगोलविद थे, खगोल वैज्ञानिक थे, जो कि एस्ट्रोलॉजर थे। कहाँ के थे? जर्मनी के थे। तो इन्होंने जो है प्रथम जो है दो तीन प्रकार के जो है ग्रहों के गतीय नियम को जो है तीन पर, तीन टाइप का बताया और उसमें से जो है एक जो है बताया कि लॉ ऑफ एरियल वेलोसिटी यानी कि कक्षाओं का नियम, जो कि कक्षाओं पे घूमते हैं, जो जो ग्रह अपनी कक्षा पे घूमता है, जैसे पृथ्वी अपनी कक्षा पर एक चौबीस घंटे में एक बार घूम जाती है, तो उसी प्रकार जो है ग्रह होते हैं वो अपनी कक्षा पर घूमता है, तो इसे लॉ ऑफ एरियल वेलोसिटी कहते हैं। यह पहला लॉ था। दूसरे लॉ की बात करें तो लॉ ऑफ ऑर्बिट्स, जो कि लॉ ऑफ एरियल वेलोसिटी जो कि क्षेत्रीय कक्षाओं में घूमता है। उसके बाद लॉ ऑफ ऑर्बिट जो कि अपनी कक्षाओं पर घूमता है। उसके बाद law of law of periods की बात करें तो ये जो है परिक्रमण काल जो होता है ये लॉ ऑफ पीरियड्स होता है। जैसे तीन सौ पैंसठ पूर्णांक वन बटा चार दिन में जो है पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगा लेती है, तो उसे जो है परिक्रमण कहते हैं, यानी कि लॉ ऑफ पीरियड्स कहते हैं। तो इस तीन प्रकार के नियम का जो है, नियम का कानून जो है ये जोहान्स केपलर महोदय जो कि जर्मनी के खगोल वैज्ञानिक थे, उन्होंने दिया। तो फ्रेंड्स जोहान्स केपलर की बात करें तो उन्होंने टाइको को पोस्ट एम्पीरियल गणितिक के रूप में विरासत मिली, जिसे टाइको की मृत्यु जो है सोलह सौ इक्कीस में, एक में हुई। टाइको द्वारा एकत्र किए गए सटीक आंकड़ों का उपयोग करते हुए इस केपलर ने पाया कि मंगल की कक्षा का एक दीर्घवृत्त थी और 1609 में उन्होंने अपने खोज को उजागर करते हुए एस्ट्रोनोमिया को प्रकाशित किया, जिसे अब केपलर के ग्रहों की गति के पहले दो नियम के रूप में जाना जाता है। तो इसे ऐसे जो है इनसे संबंधित जो है फैक्ट आप ध्यान रख सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि कौन सी योजना के तहत जो है मुफ्त एलपीजी प्रदान करती है, यानी कि फ्री एलपीजी प्रदान करती है, एलपीजी प्रदान करती है। तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की बात करें फ्रेंड्स तो ये जो है मुफ्त एलपीजी प्रदान करती है उन परिवारों को जो बीपीएल, बीपीएल से यानी कि बिलो पॉवर्टी लेवल, यानी कि बिलो पॉवर्टी लेवल यानी कि जो गरीबी रेखा से नीचे आते हैं, तो उन परिवारों के लिए जो है ये मुफ्त एलपीजी सिलेंडर की व्यवस्था की गई। और ये फ्रेंड्स ये योजना जो है फ्रेंड्स एक मई 2016 को, एग्जैक्ट डेट यहाँ ध्यान रखना है कि एक मई 2016 को जो है इस योजना को शुरू कर, शुरू किया गया। यूपी के बलिया से जो है इस योजना को जो है प्रारंभ किया गया था। तो आप ये भी जो है इसके साथ साथ ध्यान रख सकते हैं। और इसमें जो है लक्ष्य रखा गया था कि आठ करोड़ जो है बीपीएल लोगों को जो है इस योजना में शामिल किया जा सके और उसे मुफ्त एलपीजी सिलेंडर पहुंचाया जा सके। तो ये जो है इस योजना से संबंधित कुछ मुख्य तथ्य थे, तो आप इसे परीक्षा के लिहाज से ध्यान रख सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया कि 2007 में नोबेल शांति पुरस्कार जो है ये किसने जीता। तो 2007 में जो है नोबेल शांति पुरस्कार जो है अपने भारतीय मूल के एक राजेंद्र कुमार पचौरी थे, जो कि 79 की उम्र में ये भी जो है मृत्यु हो गई इनकी। तो राजेंद्र पचौरी की बात करें तो इन्हों इन्हीं के जो है प्रयास से और इन, जो है जलवायु परिवर्तन के अंतर सरकारी पैनल यानी कि आईपीसीसी और अर्नल्ड एवार्ड और ये राजेंद्र कुमार पचौरी, इन सब के प्रयास से जो है 2007 में नोबेल शांति का पुरस्कार जो है आईपीसीसी ने जीता। तो फ्रेंड्स नोबेल शांति पुरस्कार की बात करें तो ये जो है 1901 से दिया जाता है और एक वैज्ञानिक थे अल्फ्रेड नोबेल, तो उन्हीं के जो है उन्हीं के जो है उन्हीं की याद में जो है यह नोबेल पुरस्कार नोबेल फाउंडेशन द्वारा दिया जाता है। फ्रेंड्स ये टोटल जो है छः क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। एक शांति के क्षेत्र में, दो साहित्य के क्षेत्र में, तीन फिजिक्स के क्षेत्र में, चार केमिस्ट्री के क्षेत्र में, पाँच चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में और छः अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। तो इन छः क्षेत्रों में जो है फ्रेंड्स नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। तो ये बात आप ध्यान रख सकते हैं। ये अल्फ्रेड नोबेल की बात करें फ्रेंड तो इन्होंने जो है अठारह सौ सड़सठ में डायनामाइट का जो है आविष्कार किया था। डायनामाइट का जो है आविष्कार इन्होंने किया था और उसके बाद जो है 355 से अधिक जो है आविष्कार अल्फ्रेड नोबेल के नाम से जाता है। तो ऐसे आप ध्यान रख सकते हैं कि नोबेल पुरस्कार और अपने जो है भारत में सबसे पहले नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले रविन्द्रनाथ टैगोर जी थे, जिसे 1913 में गीतांजलि के ट्रांसलेशन यानी अनुवाद के लिए जो है उन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया। भारत सहित एशिया, भारत सहित जो है वो एशिया में सबसे पहले जो है नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले व्यक्ति थे नोबेल जल कौन, रविन्द्रनाथ टैगोर। तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड्स तो अगला क्वेश्चन ये है कि आईपीएल 2020 के ऑरेंज कैप धारक कौन है? आईपीएल 2020 के ऑरेंज कैप धारक कौन है? तो आईपीएल 2020 के ऑरेंज कैप धारक फ्रेंड्स केएल राहुल है। और इस बार आईपीएल के 2020 की बात करें फ्रेंड्स तो आईपीएल 2020 के विजेता जो है फ्रेंड्स वो मुंबई इंडियंस रहा है। कौन रहा है? मुंबई इंडियंस। तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड्स तो फिर राष्ट्रीय पार्क से यहाँ पर क्वेश्चन आ रहा है कि गिर राष्ट्रीय उद्यान जो है यह कहाँ है? तो गिर राष्ट्रीय उद्यान जो है फ्रेंड्स ये गुजरात के जूनागढ़ जिले के नज़दीक जो है फ्रेंड्स, जूनागढ़ जिले में जो है गिर राष्ट्रीय उद्यान है। कहाँ? गुजरात के जूनागढ़ जिले में। बात करें फ्रेंड्स तो इस उद्यान की जो है स्थापना, गिर राष्ट्रीय उद्यान की जो है फ्रेंड्स स्थापना 1965 में की गई थी। और यह जो है पूरे एशिया में बात करें तो सिंहों के निवास करने वाला जो है एकमात्र स्थल जो है यह गिर राष्ट्रीय उद्यान है। तो इस, इस लिहाज से जो है यह काफ़ी यानी इम्पोर्टेंट हो जाता है कि एशिया में जो है सिंहों के निवास करने वाला जो है एकमात्र निवास स्थल है। तो ऐसे आप ध्यान रख सकते हैं कि गिर राष्ट्रीय उद्यान जो है ये गुजरात में है। अगले क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि इंसानों को उनका वैज्ञानिक नाम किसने दिया? तो इंसानों को जैसे होमोजीनियस, तो होमोजीनियस ये इंसानों को वैज्ञानिक नाम देने वाले थे कार्ल लिनियस। कार्ल लिनियस जो थे ये इंसानों को वैज्ञानिक नाम देने वाले थे, दे, देने वाले व्यक्ति थे। तो होमिनाई को टैक्सोनॉमी के अवलोकन के लिए लैटिन संज्ञा जैसे होमो और मानव के मानव जाति और सामान्य मानव, तो ये होमोजीनियस का मानव मतलब होता है मानव जाति। तो इसका जो है वैज्ञानिक नाम रखने वाले जो व्यक्ति थे उनका नाम था कार्ल लिनियस। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है कि श्रीलंका के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? तो गोटबाया राजपक्षे जो है श्रीलंका के वर्तमान राष्ट्रपति है। और श्रीलंका की राजधानी जो है श्री जयवर्धनेपुरे कोट्टे है। और वहाँ के प्रधानमंत्री की बात करें तो प्रधानमंत्री पीएम जो है वह उसी का भाई है और उसका नाम है महिंद्रा राजपक्षे। तो ऐसे आप ध्यान रख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स तो अगले क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड तो अगला क्वेश्चन ये है कि कौन जल डमरू मध्य आर्कटिक सागर और प्रशांत महासागर को जोड़ने का कार्य करता है? इसमें से कौन सा जल डमरू मध्य है जो आर्कटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ने का कार्य करता है? बेरिंग जल संधि जो है, बेरिंग स्ट्रेट, ये जो है आर्कटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ने का कार्य कर सकता है, करता है। तो आर्कटिक महासागर की बात करें फ्रेंड्स तो ये जो है पृथ्वी पूरी गोल है तो उसके उत्तरी गोलार्ध में आर्कटिक महासागर पड़ता है। तो उत्तरी गोलार्ध वाले साइड में जो है पश्चिम साइड में, यानी कि उत्तर और पश्चिम के कोने में जो है ये बेरिंग स्ट्रेट है, जो कि आर्कटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ने का कार्य करता है। अगले क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर टेन, और ये कह रहा है कि गेटवे ऑफ इंडिया का डिजाइन निम्नलिखित में से किसने किया था? तो जॉर्ज विटेट ने जो है फ्रेंड्स, इन्होंने जो है गेटवे ऑफ इंडिया का डिज़ाइन किया था। और गेटवे ऑफ इंडिया जो है वो दिसंबर 1911 में ब्रिटेन के ब्रिटेन के ब्रिटेन के शासक जो है जॉर्ज पंचम और वो महारानी जो है मैरी, ये दोनों आदमी जो है भारत में आते हैं प्रथम बार। तो प्रथम बार जो है भारत में जब वे आते हैं तो उसके प्रथम बार भारत में आने के याद में ही जो है ये गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण किया जाता है। और याद रखिएगा फ्रेंड्स, ये जो है दिल्ली में दरबार लगा था जॉर्ज पंचम का, और, और इसी में जो है दिल्ली में दरबार में जो है कोलकाता से जो है राजधानी को चेंज करके उसे दिल्ली कर दिया गया था, जो कि इसी में घोषणा हुआ था। और फ्रेंड्स इसी, इसी घोषणा में ये भी हुआ था कि उड़ीसा और बिहार को जो है अलग प्रांत का जो है दर्जा दे दिया गया। तो 1912 में जो है बिहार जो है अलग प्रांत के रूप में आया, जबकि 1936 में उड़ीसा अलग प्रांत के रूप में आया। तो इस प्रकार इससे संबंधित जो है और सारे फैक्ट आप याद, याद रख सकते हैं, ध्यान रख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये बात करें फ्रेंड्स तो गेटवे ऑफ इंडिया ये जो है मुंबई के दक्षिणी भाग में, यानी कि दक्षिण भाग में है। तो ऐसे ये जो है इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य थे। अगले क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड्स तो अगला क्वेश्चन जो है इससे संबंधित और कुछ क्वेश्चन जानते हैं फ्रेंड्स। तो संरचना जो है ये 26 मीटर यानी कि 85 फीट जो ऊंचे, ये बेसाल्ट से बना है, कंचे से बना है, बेसाल्ट से बना है, और ये आर्क है इस टाइप का। और उसके बाद फ्रेंड्स बात करें तो जॉर्ज विटेट, जॉर्ज विटेट जो है फ्रेंड्स, इसकी अंतिम डिजाइन को जो उन्नीस सौ चौदह में मंजूरी दी गई और इस स्मारक का निर्माण जो है 1924 तक जाके पूरा हुआ। गेटवे को बाद में जो है वायसराय और बॉम्बे के नए राज्यपालों के लिए भारत में एक प्रतीकात्मक और औपचारिक प्रवेश द्वार के रूप में इस्तेमाल किया जाता रहा है। तो ये जो है बात आप ध्यान रख सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन यह है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की, यहाँ पर इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डिफरेंट होता है, यहाँ पे थोड़ी दिक्कत होती है कि यहाँ पर पूछ रहे कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी, और फिर यदि ये क्वेश्चन आ जाए कि भारतीय राष्ट्रीय महिला कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष, तो वहाँ पे सरोजनी नायडू यहाँ पे आंसर होगा जब भारतीय अध्यक्ष की बात होगी। लेकिन यहाँ पर पहली की बात पूछ रही है, यहाँ पर भारत नहीं लगाया हुआ है, भारत शब्द का यूज़ नहीं किया गया है, तो इसका जो है आंसर एनी बेसेंट होगा। तो एनी बेसेंट वो महिला थी जो कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष थी। जबकि भारतीय महिला अध्यक्ष की बात करें तो वो सरोजिनी नायडू थी, जो कि 1925 में कानपुर के अधिवेशन में जो हुआ महिला अध्यक्ष बनी थी। तो यहाँ पर जो है इसका एग्जैक्ट आंसर एनी बेसेंट होगा। और होम रूल लीग की स्थापना जो है एनी बेसेंट ने की थी। तो एनी बेसेंट ने जो होम रूल लीग की स्थापना की थी और कॉमन बिल जो है इनकी पत्रिका थी। तो ये भी जो है साथ में आप ध्यान रख सकते हैं कि कॉमन बिल ये जो है होम एनी बेसेंट की जो है पत्रिका थी।
ये भी बात जो है आप साथ में ध्यान रख सकते थे और रख सकते हैं। एनी बेसेंट की बात करें फ्रेंड तो एनी बेसेंट जो है एक आध्यात्मिक थियोसोफिस्ट और उसके बाद महिला के अधिकारों के समर्थक, उसके प्रखर वक्ता, भारत प्रेमी ये महिला थी। और इनके जन्म की बात करें तो 10 अक्टूबर अठारह सौ सैंतालीस को लंदन में इनका जन्म हुआ और 20 सितंबर 1933 को जो है अडियार यानी कि इनका मृत्यु जो है भारत में ही हुआ, चेन्नई में जो है इनकी मृत्यु हुई है। तो ये सब बातें जो है आप ध्यान रख सकते हैं। उसके बाद तो अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित में से किसे 2020 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था? तो 2020 में जो है कुल सात लोगों को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन यह है कि कंप्यूटर सिस्टम में सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के खोजकर्ता कौन है? तो डेनिस रिची जो है ये सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के खोजकर्ता है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है कि साउथ अफ्रीका में महात्मा गांधी ने किस पत्रिका का प्रकाशन किया था? तो द इंडियन ओपिनियन जो पत्रिका है, द इंडियन ओपिनियन जो पत्रिका है, द इंडियन ओपिनियन जो पत्रिका है, इसका जो है प्रकाशन साउथ अफ्रीका में महात्मा गांधी ने किया था। और वहाँ उसके बाद जो है साउथ अफ्रीका से महात्मा गांधी लौटे थे 9 जनवरी 1915 को। तो ये भी जो है आप ध्यान रख सकते हैं। और साउथ अफ्रीका में ही जो है फ्रेंड्स महात्मा गांधी ने सबसे पहले सत्याग्रह का प्रयोग किया और उसके बाद भारत में आने के बाद जो है सत्याग्रह का प्रथम प्रयोग चंपारण में किया। तो ये सब तथ्य जो है महात्मा गांधी से संबंधित आप ध्यान रख सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया कि पीएम जनधन योजना पी कब शुरू किया गया? तो पीएम जनधन योजना की बात करें फ्रेंड्स तो ये जो है नरेंद्र मोदी की जब सरकार बनी 2014 में तो 15 अगस्त यानी कि स्वतंत्रता दिवस के दिन 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस के दिन जो है फ्रेंड्स ये पीएम जनधन योजना जो कि वर्ल्ड का जो है सबसे बड़ा वित्तीय समावेशन योजना है, यानी कि फाइनेंशियल इंक्लूजन योजना है। और लाल किले से जो है झंडा फहराने के उपरांत महात्मा ये नरेंद्र मोदी ने जो है इस योजना की योजना का आह्वान किया था। और उसके बाद जो है 28 अगस्त से यानी कि 28 अगस्त से यह जो है यह योजना पूरे देश में लागू हो गया। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है कि 2020 में आरबीआई के गवर्नर कौन रहे? तो शक्तिकांत दास की बात करें तो ये जो है आरबीआई के वर्तमान गवर्नर है और ये जो है शक्तिकांत दास ये आरबीआई के 25वें गवर्नर है। तो ये जो है बातें आप ध्यान रख सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड तो अगला और कुछ फैक्ट्स आरबीआई से संबंधित की बात करें तो आरबीआई की स्थापना जो है 1 अप्रैल 1935 को हुआ था। 1934 में जो है बैंक का एक एक्ट आया था, अधिनियम आया था और उस एक्ट के तहत जो है 1 अप्रैल 1935 को जो है आरबीआई की स्थापना की गई थी। अगले क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड तो अगला क्वेश्चन ये कह रहा है कि नीति आयोग के वर्तमान सीईओ कौन है? तो सबसे पहले बात करें फ्रेंड्स नीति नीति आयोग है क्या? तो नीति आयोग उन्नीस सौ बावन में योजना आयोग का स्थापना हुआ था और योजना आयोग जो है उन्नीस सौ बावन से पंचवर्षीय योजना के माध्यम से जो है देश में देश में जो है सारे योजनाओं के माध्यम से जो है सारे कार्य को किया जा रहा था योजना आयोग द्वारा, जो कि पाँच पाँच वर्ष की योजना लेकर आती थी और उसे राष्ट्रीय विकास परिषद जो है अनुमोदन देकर कार्य को आगे बढ़ाती थी। लेकिन बात करें फ्रेंड्स तो 2014 में जब नरेंद्र मोदी की सरकार आई तो 2014 में जो है उसे समाप्त करने का घोषणा किया गया 2014 में योजना आयोग को, और उसके जगह पर 1 जनवरी 2015 से जो है फ्रेंड्स, 1 जनवरी 2015 से जो है फ्रेंड्स नीति आयोग का गठन किया कर दिया गया योजना आयोग के जगह पर। तो नीति जो इसका जो फुल फॉर्म होता है national national institution for transforming India, ये जो है इसका फुल फॉर्म होता है। और प्रधानमंत्री की बात करें तो प्रधानमंत्री इसके पदेन अध्यक्ष होते हैं। तो अभी नरेंद्र मोदी इसके पदेन अध्यक्ष है, जबकि सीईओ की बात करें तो अमिताभ कांत जो है इनके सीईओ हैं। तो वर्तमान सीईओ की बात करें तो अमिताभ कांत जो है फ्रेंड्स इसके सीईओ हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो अगला क्वेश्चन ये है कि मौलिक कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य जो है ये मौलिक कर्तव्य क्या है? तो मौलिक कर्तव्य जो है फ्रेंड्स ये हमारे संविधान में रसिया के संविधान से यह फंडामेंटल ड्यूटी की बात हो रही है, जो कि हमारे संविधान में नहीं था, मूल संविधान में नहीं था। इसे इसे सत्तर के दशक में हमारे संविधान में स्वर्ण सिंह कमेटी के सिफारिश के बाद जोड़ा गया और ये जो हमारे संविधान के भाग चार क में शामिल है, जिसमें इक्यावन क आर्टिकल शामिल है, जिसमें टोटल जो है सत्तर के दशक में दस मूल कर्तव्य जोड़े गए, लेकिन बाद में 2002 में एक और मूल कर्तव्य शिक्षा के अधिकार को शामिल किया गया, सॉरी एक और मूल कर्तव्य को शामिल किया गया, हाँ शिक्षा को जो है मूल कर्तव्य में शामिल किया गया। तो फ्रेंड्स इस प्रकार जो है अब टोटल ग्यारह मूल कर्तव्य है और ये रसिया के संविधान से लिया गया है, तो ऐसे आप समझ सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड तो अगला क्वेश्चन ये है कि इंडिया डिवाइडेड इस पुस्तक के किसने लिखी थी? तो इंडिया डिवाइडेड पुस्तक जो है फ्रेंड्स ये राजेंद्र प्रसाद ने लिखी थी। किसने लिखी थी? राजेंद्र प्रसाद ने लिखी थी। उसके बाद फ्रेंड्स पूछा जा रहा है कि राष्ट्रीय पेंशन योजना, राष्ट्रीय पेंशन योजना क्या है? तो ये जो है फ्रेंड्स ये सरकारी सरकारी विभाग में जो कर्मचारी कार्य कर रहे हैं वो जो रिटायरमेंट रिटायरमेंट पर जो है उनके सेविंग की बात हो रही है कि वो जो रिटायर होते हैं तो उनके जो सेविंग मिलती है तो उसके सेविंग जो है राष्ट्रीय पेंशन के रूप में मिलती है, तो उसे जो है राष्ट्रीय पेंशन योजना कहते हैं। और ये एक जनवरी 2004 से जो है यह शुरू हुआ था, एक जनवरी 2004 से यह शुरू हुआ था, तो इसे आप ध्यान रख सकते हैं। ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे सुपर नेटवर्क कहा जाता है? तो सुपर नेटवर्क यानी कि महासंगणक की बात हो रही है, महासंगणक यानी कि हमारे देश में जो है परम परम जो है एक सुपर कंप्यूटर है, सुपर कंप्यूटर है, सुपर नेटवर्क सुपर कंप्यूटर की बात हो रही है यहाँ पे। तो परम बात करें सुपर कंप्यूटर की तो ये जो है बावन एम बी से अधिक जिसकी स्मृति क्षमता होती है और जो 500 फ्लॉप्स जो है, 500 फ्लॉप्स जो है उसके अंदर क्षमता होती है, तो वो जो है सुपर कंप्यूटर की श्रेणी में आते हैं। और ये जो है किसी भी कैलकुलेशन को जो है अरबे सेकेंड में जो है कर सकता है, तो इसे महासंगणक भी कह सकते हैं। तो कंप्यूटर का जो हिंदी होता है वो संगणक होता है, जबकि सुपर कंप्यूटर का हिंदी महासंगणक होता है, ऐसे आप ध्यान रख सकते हैं।
अगले क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड्स तो अगला क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा बंदरगाह जो है पूर्वी तट पर नहीं है। यहाँ पे नहीं की बात पूछा जा रहा है। तो भारत के पूर्वी तट पर जो है यानी कि ईस्ट तट पर, ईस्टर्न तट पर सात प्रमुख बंदरगाह हैं, जैसे तमिलनाडु में तूतीकोरिन, तमिलनाडु में चेन्नई बंदरगाह, उसके बाद फिर तमिलनाडु में एनोर बंदरगाह, यानी तीन बंदरगाह तमिलनाडु में, आंध्र प्रदेश में एक, चार बंदरगाह, पारादीप जो कि उड़ीसा में पड़ता है पाँच बंदरगाह, और हल्दिया और कलकत्ता जो पश्चिम बंगाल में पड़ता है ये छठा है, और पोर्ट और ब्लेयर ये अंडमान निकोबार ये सातवां है। तो ये सात बंदरगाह जो है टोटल रूप से ये पूर्वी बंदरगाह है। तो ये आप ध्यान रख सकते हैं कि ये पूर्वी बंदरगाहों के नाम है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन ये है कि भारत में कितने पावर प्लांट है। तो भारत में जो है टोटल 22 पावर प्लांट है, 22 पावर प्लांट है और सात जो है परमाणु ऊर्जा एजेंसी है। तो वर्तमान में भारत के पास जो है सात परमाणु ऊर्जा संयंत्रों में 22 परिचालन रिएक्टर है, जिसकी जो स्थापित क्षमता है वो 6780 मेगावाट है, 6780 मेगावाट है। तो 22 परिचालन रिएक्टर है सात परमाणु ऊर्जा संयंत्र में, जिस, जिसका जो क्षमता जो है वो 6780 मेगावाट है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि निम्न में से कौन सा जो है ब्रिक्स का सदस्य नहीं है। यहाँ पे नहीं बात हो तो ऑप्शन की है श्रीलंका जो है ब्रिक्स का सदस्य नहीं है। ब्रिक्स की बात करें तो B R I C S, B for Brazil, R for Russia, I for India, C for China और एस फॉर साउथ अफ्रीका। तो ये जो है ब्रिक्स का फुल फॉर्म है, Brazil, Russia, India, China, South Africa, और ये जो है इसके सदस्य देश हैं फ्रेंड्स। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो जून 2006 में जो है ब्रिक्स की जो है स्थापना हुई थी और 2019 में जो है इसका ग्यारहवां सम्मेलन अभी तुरंत 2019 में किया गया है, बीस में जो है इसका बारहवां सम्मेलन किया गया है। तो ये जो है ब्रिक्स से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन ये पूछा गया है कि विश्व में कॉफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है। तो ब्राज़ील जो है फ्रेंड्स ये विश्व में कॉफ़ी का जो है सबसे बड़ा उत्पादक देश है, देश है। जबकि भारत में बात करें फ्रेंड तो भारत में भी जो है कॉफ़ी पाई जाती है, अरेबिका जो है ये कॉफ़ी का ही किस्म है। तो भारत में जो है फ्रेंड्स कर्नाटक जो है सबसे अधिक कॉफ़ी उत्पादक राज्य है। तो ये बातें आप ध्यान रख सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें फ्रेंड तो अगला क्वेश्चन ये है, अगला क्वेश्चन ये है कि अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय क्या है। इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट का मुख्यालय कहाँ है। इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट का मुख्यालय कहाँ है। तो अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान का मुख्यालय जो है फ्रेंड्स लॉस बेनोस, जो कि मनीला फिलीपींस में पड़ता है, फिलीपींस में पड़ता है। तो लॉस बेनोस फिलीपींस में पड़ता है। ये जो है अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर चावल अनुसंधान का संस्थान इंस्टीट्यूट है यहाँ पर। जबकि भारत में बात करें फ्रेंड्स तो भारत में जो है फ्रेंड्स उड़ीसा के कटक में जो है चावल का जो है अनुसंधान संस्थान है उड़ीसा के कटक में। उसके बाद बात करें फ्रेंड्स तो अगला क्वेश्चन ये है कि गल्फ स्ट्रीम से भी एक क्वेश्चन पूछा गया। अगला क्वेश्चन है कि गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो ट्रिटिकम वल्गेरे ये जो है गेहूं का वैज्ञानिक नाम है। अगला क्वेश्चन है कि कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? तो कंप्यूटर जो जिसे इंग्लिश में कहते हैं, हिंदी में कहते हैं संगणक, और इसका जनक जो है फ्रेंड्स ये चार्ल्स बेबेज को जो है कंप्यूटर का जनक कहा जाता था, जिनका जन्म कहा जाता है, जिनका जन्म जो है सत्रह सौ इक्यानवे में हुआ और मृत्यु अठारह सौ इकहत्तर में, तो इन्हें जो है कंप्यूटर का जनक कहा जाता है। तो फ्रेंड्स ये जो है बीस जनवरी के फर्स्ट जनवरी First SHIFT में जितने भी जीके से संबंधित क्वेश्चन आए हैं तो उसे हमने डिस्कस करने का प्रयास किया है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना नहीं भूलें। धन्यवाद।